दूसर डिविजिबिल्टी रूल आफ 16 इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है दोस्तों कि अगर मेंको कोई भी नंबर दे दिया जाए तो मैं पता लगाऊं कि वो नंबर क्या डिविजिबल बाइ 16 हो सकता है या नियो सकता है एक्जामपल लेते हैं इसके लिए मान लेते हैं मिर पास एक नंबर है दोस्तों 8, 2, 1, 6, 3, 4 क्या ये नंबर 16 से डिवाइड होता है दोस्तों क्योंकि हमें डिविजिबिल्टी रूल ये बताता है कि कोई भी नंबर हम चेक कर सकते हैं डिविजिबिल्टी रूल से तो यहां पर हमारे पास basically divisibility rule में कुछ rule और trick हो, जो कि ये बताते हैं कि वो particular number किसी भी जो हम, डिस की भी हम divisibility check कर रहे हैं, जैसे कि हम 16 की case में check कर रहे हैं, 16 से divide हो पाता है या नहीं, तो जो rule है, वो ये कहता है कि अगर आपके पास कोई भी number है, जैसे इसी case की अगर हम बात करें, 8 2, 1, 6, 3, 4 आप उसके last के 4 number check करिए, ठीक है last 4 digits बोल सकते हैं, check कीजिए, अगर इसकी last की 4 digits divisible है by 16 तो दोस्तों ये complete number भी divisible होगा, 16 के साथ, मैंने क्या बताया, फिर से बताता हूँ, अगर आपको 16 के divisibility check करनी है, किसी भी number में, मतलब जैसे मैंने number लिया था, 8, 2, 1, 6, 3, 4 अगर आपको ये देखना है कि ये number 16 से divide होता है या नहीं होता है, तो मैं क्या करूँगा इस number को basically इसके last के 4 digits देखूँगा, जैसे कि इस case में 1 6, 3, 4 में पास है, last के 4 digits और मैं चेक करूँगा, दोस्तों, 16 से divide होता है या नहीं होता है ये चार देखूँगा, दोस्तों, 16 से divide होते है या नहीं होते हैं, अगर मैं देखूँ, 1, 6, 3, 4 ये 16 से divide नहीं होता है, क्योंकि 16 बज़गा 16, 16 से जोगा 32 अगर ये 16 से divide नहीं होगा तो मैं ये कह सकता हूँ के 8, 2, 1, 6, 3, 4 भी 16 से divide नहीं होगा इसकी understanding को और चेक करने के लिए सबसे पहले बड़ा number ले लेते हैं जिससे हमां understanding और build हो जाए ये दोस्तों मैंने एक बड़ा number ले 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 दिविजिबिल्टी चेक करनी है 16 के साथ कैसे चेक करेंगे वही ट्रिक लगाएंगे दोस्तों लास्ट के तीन नंबर ले ले लेंगे लास्ट के तीन नंबर क्या है इस case में 1, 6, 4, 8 इसकी डिविजिबिल्टी चेक करेंगे 16 के साथ क्या ये divide होता है 16 से दोस्तों definitely ये divide होता है कैसे ये देखिए ये 1, 0, 3 दोस्तों ये आ जाता है अगर मैं 16 से इसको divide करूँगा इसका मदर इस case में remainder 0 आ जाता है completely divide होगा perfect divide होता है और हम कह सकते हैं फिर ये पूरा का पूरा number जो है 1, 9, 9, 2, 6, 4, 1 6, 4, 8 भी completely divide होगा 16 से so divide is possible तो इस तरीके से हमने देखा कि divisibility rule हमें कितना असान कर देता है किसी भी number को check करने में कि क्या वो number हम 16 की divisibility check कर रहे हैं उससे divide हो सकता है या नहीं हो सकता है ऐसे ही जासे हमने आपको शुरू में बताये थे 3, 4, 5, 6, 16 सब नंबरों के divisibility ऐसे ही 16 की divisibility हम check कर सकते हैं इसके वीचे एक basic concept में आपको बतायाता हूँ 16 की divisibility हमने last के 4 digits से कैसे check करी है इसके understanding दोस्तो इस तरह से है कुछ 16 होता है वो कैसे बनता है अगर मैं इसका prime factor form लिखूं 16 बनता है इसका मतलब क्या है कि 2 into 2 into 2 into 2 वो नंबर 16 से divide तब होगा जब वो नंबर 4 times 2 से divide हो जाए ठीक है तोस्तों वो नंबर 2 से 4 times divide हो मतलब कि अगर मैं कोई भी number लेता हूँ जैसे suppose मैं 32 लेता हूँ इसको मैं अगर divide करू 2 से यह मुझे मिलेगा 16 8 फिट डिवाइड करू 2 से यह मिलेगा 4 फिट डिवाइड करू 2 से यह मिलेगा 2 यहाँ पर गऊर कीजी यह 4 times 2 से divide हुआ है इसका मतलब दोस्तों 32 16 से भी divide हो सकता है जो की होता है हमें पता है तो इस तरह से understanding ले सकते हैं कि 2 की power है जैसे के 4 उतने number of time हमें उस number को divide करना पड़ता है तो इसलिए हमने दोस्तो अगर हमें उसको 4 बारी 2 से divide करूँगा तो इसका हमला definite है कि मैं उसके last के 4 terms check करूँगा मतलब last के उसकी 4 digit check करूँगा और फिर बताऊँगा कि वो number divisible wife 16 है या नहीं है यह इसके पीछे जो basic concept है वो यह है दोस्तों कि हमने उसको उसके 4 digit क्यों लिए 5 क्यों नहीं लिए आप यह भी मुझसे सवाल कर सकते हैं तो उसके सवाल का जवाब यह है चार digit में इसलिए क्योंकि उसके उसके लिए मुझे चार बारी 2 से उसको divide करना पड़ता है तो यह हुआ हमारा एक basic सा funda और basic से understanding divisibility rule of sexing के लिए I hope को अच्छा लगा होगा और आप इसको apply करें question को solve करने में तो So I hope आपको काफी अच्छा लगा होगा Keep listening, keep learning, thank you